So the question is expression for time in terms of G, H and C is proportional to. तो इस क्वेश्चन को आप चेक बाय ऑप्शन भी कर सकते हो और इसमें इजी है, देखो देखा G H G H G H तीन ऑप्शन में है, तो पहले तो जी एच का डायरेक्ट निकाल लो, उसके बाद फिर करते रहो, इन तीन को चेक कर लो, तीनों नहीं होंगे तो फिर डी सही होगा या फिर तीनों में से एक मिल जाएगा। मगर अपन तो कन्वेंशनल मेथड से बताएंगे, हमें टी बताना है जी एच सी की टर्म में, तो बेटा आपका ऑप्शन ये हो जाएगा टी is equal to जी का पावर ए, एच का पावर बी एंड टी का पावर सी। बात समझ में आ गई। और इन तीनों का डायमेंशन भी निकाल लेते हैं बेटा। तो कैपिटल जी का डायमेंशन आप निकालते हैं F is equal to G M square divide by R square से, तो कैपिटल जी हो जाएगा आपका F R square divide by M square. तो कैपिटल जी का डायमेंशन हो जाता है आपका M L T minus two, R का हो जाएगा एल स्क्वायर, मास का हो जाएगा एम स्क्वायर। ठीक है, तो ये एक एम से एक एम खत्म हो जाता है, तो ये हो जाएगा बेटा एम का पावर माइनस वन, एल का पावर थ्री और टी का पावर माइनस टू। ये हो गया कैपिटल जी का डायमेंशन। एच के लिए आपको पता करना है बेटा आपका E is equal to H F, यहाँ ई एनर्जी है, एच प्लांक कांस्टेंट है और एफ जो है आपका फ्रीक्वेंसी है। एनर्जी और वर्क डन का डायमेंशन बराबर होता है, तो M L square T minus two हो जाएगा। फ्रीक्वेंसी का होता है टी का पावर माइनस वन। जैसे ही मैं इसको ऊपर लेके जाऊंगा ये हो जाएगा एम एल स्क्वायर, टी का पावर माइनस वन ऊपर गया तो टी का पावर प्लस वन, तो माइनस टू और प्लस वन हो जाएगा टी का पावर माइनस वन। सी तो बेटा स्पीड है, तो सी का dimension L T minus one होता है। तो टी का डायमेंशन होता है बेटा आपका कैपिटल टी। जी का पावर ए हुआ, इसका मतलब हुआ एम का पावर माइनस वन, एल का पावर थ्री और टी का पावर माइनस टू। इसका पावर कितना लगा देंगे बेटा हम ए। एच का पावर हो जाए, एच का हो जाएगा बेटा एम एल स्क्वायर, टी का पावर माइनस वन और इसका पावर हो जाएगा बी और जी एच सी है है ना, सी होता है एल टी माइनस वन और इसका भी पावर कितना हो जाएगा सी। इसको यहाँ से इरेज कर दें ताकि आपको ज़्यादा दिक्कत ना आए। तो बेटा आप बस कुछ नहीं करना, हमें तो पावर कैलकुलेट करनी है। तो जी ये एम का पावर हो जाएगा बेटा एम का power minus A plus B, तो ये हो जाएगा minus A plus B. L का पावर हो जाएगा three A plus two B plus C, three A plus two B plus C, और टी का पावर हो जाएगा minus two A minus B minus C, minus two A minus B minus C. Compare कर लो भैया, यहाँ पर टी का पावर वन है, इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ मास का पावर जीरो है, लेंथ का पावर जीरो है और टी का पावर वन है, यानी एम का पावर जो माइनस ए प्लस बी है उसकी वैल्यू हो जाएगी जीरो, एल का power three A plus two B plus C जो है उसकी वैल्यू हो जाएगी जीरो और minus two A minus B minus C ये हो जाएगा वन। बात समझ में आ गई? ठीक है, अब एल्जेब्रा है, बस एल्जेब्रा सॉल्व करना है, कोई बड़ी बात है नहीं। आप चाहें यहाँ से आप A minus A minus A plus B है ना, तो आप चाहें तो यहाँ पर ए की वैल्यू रख दे या फिर बी की वैल्यू निकाल लो, उसकी वैल्यू दोनों जगह रख दो तो ये ए और सी के अंदर आ जाएगा, बात खत्म हो जाएगी। अदरवाइज आप इन दोनों इक्वेशन को डायरेक्टली जोड़ दीजिए। इक्वेशन नंबर ये वन है, ये इक्वेशन नंबर टू है, ये इक्वेशन नंबर थ्री है। इन दोनों इक्वेशन को जब मैं जोड़ूंगा तो सी से सी खत्म हो जाएगा और ये इक्वेशन ए और बी में बचेगी, जो कि ये भी ए और बी में ही है। बस हो गया काम। इसको मैंने ऐड किया तो three A minus two A आपका ए बचेगा, टू बी माइनस बी आपका बी बचेगा, सी से सी खत्म हो गया और हमने इसको ऐड किया है भाई तो जीरो प्लस वन आपका वन ही होगा। तो ये इक्वेशन आ गई आपकी A plus B is equal to one और ये आ गई आपकी minus A minus A plus B is equal to zero. इन दोनों को भी हम अगर जोड़ता हूँ तो ये हो जाएगा बी और B two B, two B is equal to one, तो बी की वैल्यू कितनी आ गई बेटा वन बाई टू। बी किसका पावर है बेटा एच, तो एच का पावर वन बाई टू कहाँ है, सभी जगह है बेटा। इसमें भी एच का पावर वन बाई टू है, इसमें भी एच का पावर वन बाई टू है, यहाँ एच का पावर माइनस वन बाई टू है अगर आप देख पा रहे हैं तो, समझ में आई बात। और इसमें भी एच का पावर वन बाई टू है, यानी ये तो आपका आंसर नहीं आएगा। तो तीन ऑप्शन में तो भैया गड़बड़ है, तो अपन सॉल्व करते हैं आगे। तो बी का पावर अगर वन बाई टू हो चुका है तो इस इक्वेशन से, इस इक्वेशन से बी की वैल्यू अगर वन बाई टू हुई है तो इसको उधर लेके जाओ तो ये minus A plus one by two, तो इसको उधर लेके जाएंगे तो माइनस वन बाई टू हो जाएगा, यानी ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी वन बाई टू। एक इसका पावर है बेटा जी का, तो जी का भी रूट होना चाहिए, तो root G H root G H, यानी आपका ऑप्शन नंबर डी और ऑप्शन नंबर बी तो नहीं आएगा। सिंपल सी बात है भाई। अब सी कैलकुलेट कर लेते हैं, तो बेटा सी कहाँ से करें, किसी भी एक इक्वेशन में रख दो, इसमें रख दो या इसमें रख दो, इसमें रख देते हैं तो थ्री इंटू ए यानी three into one by two plus two B, तो टू इंटू बी के वैल्यू कितना है वन बाई टू, और plus C is equal to zero, तो plus C is equal to zero, तो ये हो जाएगा थ्री बाई टू और ये खत्म, तो वन हुआ। थ्री बाई टू मैं अपना जनरल तरीका बताता हूँ, थ्री बाई टू मतलब डेढ़, डेढ़ और एक होता है ढाई, और ढाई को उधर लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस ढाई यानी माइनस फाइव बाई टू, यानी सी का पावर कितना हो जाएगा माइनस फाइव बाई टू, तो सी का power minus five by two, तो ये नीचे आएगा ना भाई, यही आएगा ऑप्शन नंबर सी आएगा, देख लो। ए बी सी की वैल्यू रख दो इसमें, तो यहाँ पर रखते हैं हम, तो टी की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपका, जी का power one by two, H का power one by two, C का power minus five by two. अब ध्यान से देखना, इसको हटा देते हैं अपन, क्या मैं इसको G,h, सी का power five, minus five by two है तो जी का power one by two, H का power one by two, C का पावर फाइव बाई टू लिखता हूँ, और one by two, one by two, one by two को मैं रूट लिखता हूँ, तो मैं इसको जी का power one by two, H का power one by two, C का पावर फाइव का पावर वन बाई टू लिख सकता हूँ। तो भैया वन बाई टू को हम रूट लिखते हैं, तो ये हो जाएगा G,h और सी का पावर फाइव।
यानी ये आ गया आपका टाइम का formula in terms of G H and C, जो कि ऑप्शन नंबर सी है। बात समझ में आ गई। आने वाले टाइम पे हो सकता है, और पूछा भी गया है, यहाँ टाइम की जगह हो सकता है मास दे दे, हो सकता है लेंथ दे दे। तो जब यहाँ मास दोगे तो यहाँ पर फिर m का पावर वन आएगा, यानी ओनली इक्वेशन नंबर वन चेंज होगी। अगर यहाँ लेंथ देता है तो ओनली इक्वेशन नंबर टू चेंज होगी। बात समझ में आ गई, ठीक है।